श्री गोवर्धन नाथ की जय, श्री विठलेश राय की जय, श्री गिरिराज धरण की जय, श्याम सुंदर श्री यमुने महारानी की जय, श्रीमद् वल्लभाधीश की जय, श्री गुसाई जी परम दयाल की जय, श्री शिक्षा सागर श्री हरिराय जी महाप्रभु की जय, चौरासी वैष्णव की जय। जय श्री कृष्ण। सत्ताईसवें वैष्णव माधव भट्ट काश्मीरी varta प्रसंग तीन एवं चार। varta प्रसंग तीन। और माधव भट्ट को लिखीवे को बड़ो अभ्यास हतो। सो श्री आचार्य जी महाप्रभु श्री भागवत की टीका श्री सुबोधनी जी करी। सो माधव भट्ट लिखत जाए। जहाँ माधव भट्ट न समझते तहाँ लेखन छोड़ी बैठी रहते। तब श्री आचार्य जी माधव भट्ट को समझावते तब लिखते। और माधव भट्ट श्री आचार्य जी के आगे ऐसे बैठते जो पाँव न दिखे। भाव प्रकाश काहे ते शास्त्र में कहे हैं, बड़ेन के आगे सिद्ध आसन हूँ न बैठनो और पाँव न दिखे ऐसे बैठनो, सो दास भाव सो बैठते। varta प्रसंग चार। और एक समय श्री आचार्य जी महाप्रभु परदेश हते, तब माधव भट्ट संग भे श्री सुबोधनी जी लिखते। सो एक दिन पिछली रात्रि को माधव भट्ट लघु बाधा को उठे, तब चोरन ने तीर मारियो, सो माधव भट्ट को लगियो। सो श्री आचार्य जी महाप्रभु को नाम लियो और नाम लेते ही माधव भट्ट की देह छूटी। तब वैष्णवन ने इनकी देह को संस्कार कियो। पाछे एक वैष्णव ने श्री आचार्य जी सो विनती करी, महाराज माधव भट्ट सरी के भगवदीय को या प्रकार मृत्यु क्यों भई? तब श्री आचार्य जी श्री मुख सो कहे, माधव भट्ट के परलोक में तो कछु हानि है नहीं, परंतु इनको एक भगवत अपराध परियो हतो, ताको दंड पायो। तब वैष्णवन ने पूछियो, जो महाराज ऐसो कहा अपराध परियो हतो? सो तब श्री आचार्य जी आज्ञा करे जो ये पहले अपने सेव्य श्री ठाकुर जी की सैया फूलन की बिछावते। सो तब एक दिन फूलन में अनजाने सुई रह गई, सो माधव भट्ट ने जानी नाही। सो तब वह सुई श्री ठाकुर जी के श्री अंग में स्पर्श भई, सो ता अपराध ते यह ऐसो भयो है। पर या की देह सावधानता सो भगवत नाम लेत छूटी है, ताते या को कछु बाधक नाही है। ये shrinathji के चरणारविंद पाए, अब कछु कर्तव्यता रही नाही। भाव प्रकाश या में यह जताए जो पुष्टि मार्ग में सैया पर फूल बिछाई हुए की रीति श्री आचार्य जी नाही प्रकट किए, क्यों जो ये लौकिक फूल है।
सो इनकी डांडी कठिन है और एक क्षण में कुमलाए जाए। वस्त्रन में फूलन के दाग परे, ताते न्यारो फूल धरियो रहे, प्रभु को सुगंध मात्र आवे। और लीला में तो फूल स्वरूपात्मक है, सो परम कोमल है, ताते फूलन की सैया बनावत है। सो माधव भट्ट श्री आचार्य जी की रीति छोड़ी लीला में फूलन की सैया को वर्णन जानी माधव भट्ट सैया भरे, सो प्रभु को आछी न लागी, ताते सुई रह गई। माधव भट्ट को दंड दे सगरे वैष्णव को शिक्षा दिए, जो श्री आचार्य जी ने यह पुष्टि मार्ग में रीति प्रकट करी है और ग्रंथन में जा प्रकार आज्ञा करी है ताही प्रकार सेवा करनी और चलनो, और अपने मन ते कल्पित प्रकार करे तो श्री गोवर्धन धरण को भावे नाही। यद्यपि लीला में वर्णन हूँ होई, तो अपने मार्ग में जितनी आज्ञा श्री आचार्य जी श्री गुसाई जी की होए तितनो ही कार्य करे तो प्रभु बेगे प्रसन्न होई। अथवा माधव भट्ट प्रथम मर्यादा रीति सो श्री ठाकुर जी की पूजा करते, सो मर्यादा में फूलन की सैया करत हैं, सो तब को अपराध है, ताको दंड भयो, पाछे लीला में अंगीकार भय यह जताए। श्री आचार्य जी की शरणी ते जन्म जन्म को अपराध होई, सो याही जन्म में भोग लेई, पाछे बाधक न रहे। ऐसो श्री आचार्य जी की सरनी को प्रताप है, सो सर्व अपराध भोगी लीला में प्राप्त होई। यहाँ ही भोग छूटे यह शरण को प्रताप दिखाए, यह भाव है। सो माधव भट्ट की देह छूटी, तब श्री आचार्य जी कहे, अब श्री सुबोधनी जी रही, भगवत इच्छा इतनी प्रकट करन की हती, सो माधव भट्ट की वार्ता कहाँ ताही कही है। भाव प्रकाश या में यह जताए श्री ठाकुर जी को पास बुलावने हते, सो दोय आज्ञा आगे भई, सो श्री आचार्य जी महाप्रभु न माने। तब माधव भट्ट को यह अपराध के मिश लीला में बुलाई तीसरी आज्ञा दीनी। तब श्री आचार्य जी अंतःकरण प्रबोध ग्रंथ करी अंतर्ध्यान लीला किए, यहू कारण है। vallabh वैष्णव सदा सुहागी, जो श्री vallabh शरणे आवे सो पूरण बड़ भागी। गल तुलसा की माला सोहे, भाले तिलक रसाला, तापर वल्लभी मुद्रा सोहे, मुख बोले गोपाला। तन मन धन वैष्णव पर वारू, गाऊं श्री गिरधर लाला। आज सभा में पूर्ण रहत हैं सूरदास नंद लाला। vallabh वैष्णव सदा सुहागी। जय श्री कृष्ण।